तो hello everyone, welcome back to channel. कैसे हैं आप लोग? आशा है बहुत अच्छे होंगे। तो आज है डे बीस, कल हमने कवर किया था डे उन्नीस। ये चल रहा है आपका Uttarakhand GK MCQ series. तो चलिए आज की नई क्लास की शुरुआत करते हैं। पहला एमसीक्यू है, सिंहनाद कविता के लेखक कौन हैं? चंद्रमोहन रतूड़ी, भगवती प्रसाद पांतरी, भजन सिंह और आत्माराम गैरोला। तो आपका इसमें जो सही आंसर है वो है option number C, Bhajan Singh. Singhnaad कविता के जो लेखक थे वो थे भजन सिंह। अगला एमसीक्यू है, नेहरू पर्वतारोहण संस्थान उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? उत्तरकाशी में, नैनीताल में, देहरादून में और चमोली में। तो उत्तरकाशी आपका इसमें सही आंसर है। जो नेहरू पर्वतारोहण संस्थान है वो उत्तरकाशी जिले में स्थित है। अगला है, राजीव गांधी शहर में ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर है, टिहरी में। राजीव गांधी साहसिक खेल अकादमी टिहरी गढ़वाल में स्थित है। अगला है, राज्य पुलिस प्रशिक्षण अकादमी उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? हल्द्वानी में, रुड़की में, नरेंद्र नगर में और देहरादून में। तो नरेंद्र नगर आपका सही आंसर आ जाएगा, नरेंद्र नगर यानी टिहरी में। अगला है, वाडिया हिमालयन भूविज्ञान संस्थान उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, देहरादून में। वाडिया हिमालयन भूविज्ञान संस्थान देहरादून में स्थित है। अगला है, निम्नलिखित में से विश्व की पहली महिला मेजर जनरल कौन थी? कुमारी माया टमटा आपका इसमें सही आंसर है, option number C is right answer. अगला है, प्रसून जोशी निम्न में से किस क्षेत्र में प्रसिद्ध हैं? तो वो हैं आपके फिल्म और मनोरंजन में, Prasoon Joshi. Option number B is right answer. अगला है, उत्तराखंड के किस व्यक्ति को चाइना वॉल के नाम से जाना जाता है? त्रिलोक सिंह बसेड़ा, रमेश सिंह रावत, राम बहादुर छेत्री और वीर बहादुर गुरुंग। तो राम बहादुर छेत्री आपका इसमें सही आंसर है, ऑप्शन नंबर सी। अगला है, कुमाऊं क्षेत्र के लोगों के लिए बनी कुमाऊं रेजिमेंट को कुमाऊं रेजिमेंट नाम कब दिया गया था? तो उसे दिया गया था आपका ऑप्शन नंबर डी, सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस में। अगला है, रुड़की छावनी की स्थापना कब की गई थी? तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर है, अठारह सौ तिरपन ईस्वी में। अगला है, उत्तराखंड में वृद्धों को भरण पोषण हेतु प्रति माह कितने रुपए पेंशन स्वरूप दिए जाते हैं? तो आठ सौ आपके इसमें सही आंसर है, option number C is right answer. अगला है, निम्न में से किस बोली का संबंध उत्तराखंड राज्य से नहीं है? अब ऑफिशियली आप लोग जानते होंगे कि गढ़वाली, कुमाऊनी और जौनसारी भाषा उत्तराखंड में बोली जाती हैं, प्लस इसके साथ हिंदी और इंग्लिश तो नॉर्मल चलती है, तो बाकी भोजपुरी उपयोग नहीं होती है। Option number C is right answer, यानी उत्तराखंड की जो भाषा है वो और भोजपुरी से संबंध नहीं रखता है।
अगला है हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा कब दिया गया था? 15 जनवरी दो हज़ार नौ, पंद्रह अगस्त दो हज़ार नौ, पंद्रह मार्च दो हज़ार नौ, छब्बीस जनवरी दो हज़ार नौ। तो आपका इसमें सही आंसर है पंद्रह जनवरी दो हज़ार नौ। Option number A is right answer. अगला है राज्य लोक सेवा आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? 2000 में, 2001 में, 2002 में, 2003 में। तो 2001 आपका सही आंसर है। Option number B is right answer. राज्य लोक सेवा आयोग का गठन 2001 में किया गया था। अगला है भुवनेश्वरी महिला आश्रम उत्तराखंड के किस शहर में स्थित है? तो ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर है अंजड़ी सैण में। भुवनेश्वरी महिला आश्रम है टिहरी गढ़वाल में, जो कि अंजड़ी सैण में स्थित है। अगला है निम्नलिखित में से विश्व की पहला महिला मेजर जनरल कौन थी? तो कुमारी माया टमटा आपका इसमें सही आंसर है, मैंने ऊपर भी बता दिया था। अगला है उत्तराखंड के किस विद्वान को महामहोपाध्याय एवं शास्त्रार्थ महारथ की उपाधियां दी गई थी? तो डॉक्टर शशिधर शर्मा आपका इसमें सही आंसर हो जाएगा। Option number B is right answer. अगला है वैली ऑफ फ्लावर्स पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो Adam Smith, Frank S Smith, Shakespeare और मनीष देसाई। तो फ्रैंक एस स्मिथ आपका इसमें सही आंसर होगा। Option number B is right answer. अगला है उत्तराखंड में पर्वतीय विकास विभाग का गठन कब किया गया था? 1970 में, 1971 में, 1972 में और 1973 में। तो 1972 आपका सही आंसर है। उत्तराखंड में पर्वतीय विकास विभाग का गठन 1972 में किया गया था। तो दोस्तों I hope कि आपको ये छोटी सी क्लिप पसंद आई होगी, यानी इसमें आज हमने कवर किए थे 20 एम सी क्यूज़। यदि आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।